नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको आपकी पर्सनल सिक्योरिटी से जुड़ी हुई एक बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए और पूरा ज़रूर देखिए। दोस्तों, हम प्ले स्टोर से बहुत सारी ऐप्स डाउनलोड करते हैं और कुछ टाइम बाद उन ऐप से हम बोर भी हो जाते हैं और उन्हें अपने फ़ोन से uninstall भी कर देते हैं। लेकिन उन ऐप्स को uninstall करते वक्त हम एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं जो हमारे लिए बहुत ही खतरनाक साबित हो सकती है। तो इस वीडियो में मैं आपको एक यही Information दूंगा कि उस ऐप्स को आप किस तरह से uninstall कीजिए कि आपके लिए कोई भी खतरा ना हो। देखिए, हम कोई भी ऐप्स को uninstall किस तरह से करते हैं। देखिए, हम डायरेक्ट अपने फ़ोन की स्क्रीन पे चले जाते हैं, उस ऐप, ऐप पर हम टच करके रखते हैं और उसे हम डायरेक्ट uninstall कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, लेकिन ये एक गलत तरीका होता है। हम इस तरह से एप्लीकेशन को तो डिलीट कर देते हैं, लेकिन साथ ही साथ हम उस एप्लीकेशन में अपने पर्सनल Data को भी सेव करके भेज देते हैं। जी हाँ दोस्तों, और हमारा पर्सनल Data यहीं से चोरी होता है। तो जब भी आप किसी एप्लीकेशन को uninstall करें तो वो इस तरह से करें जैसे मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन की Settings पे जाइए। सेटिंग पे जाके आप एप्लीकेशन मैनेजर पे जाइए। यहाँ तक तो आप सभी जानते हैं कि एप्लीकेशन मैनेजर से भी आप एप्लीकेशन को uninstall कर सकते हैं, लेकिन उसमें आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो मान लीजिए आपको यहाँ से कोई ऐप uninstall करनी है। देखिए, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये ऐप uninstall करने के लिए सेलेक्ट कर ली है। अब हम uninstall करने के लिए हम डायरेक्ट यहाँ पर uninstall पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, अगर हम यहाँ क्लिक कर देंगे तो सेम वही चीज़ होगी जो अभी हमने अपनी स्क्रीन पर भी दिखाया था। जैसे हमने वहाँ से uninstall किया था वैसे ही यहाँ से uninstall हो जाएगा। यहाँ पे भी हमारा सारा पर्सनल Data इस ऐप के साथ ही चला जाएगा। तो इस ऐप को uninstall करने से पहले या जो भी ऐप आप uninstall करते हैं तो उससे पहले आपको क्या करना है, देखिए आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर नीचे आपको क्लियर कैच और एक एक क्लियर Data, ये दो ऑप्शन भी नज़र आते हैं। तो हम इन्हें डिलीट करना भूल जाते हैं। यही वो चीज़ें होती हैं जो हमें ध्यान रखनी है दोस्तों। किसी भी ऐप को uninstall करने से पहले उसके Data को हमें इरेज करना है। अब हमें यहाँ पर अपने इस ऐप के Data को हमें क्लियर कर देना है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर दोनों चीज़ यहाँ पर ज़ीरो हो गई हैं। अब यहाँ पर जब ज़ीरो हो जाए, जब डिलीट हो जाए, उसके बाद हम इसको uninstall कर देंगे। किसी भी ऐप को आप इस तरह से uninstall कीजिए और जैसे आप इसको uninstall कर देंगे तो कोई भी आपका पर्सनल Data बाहर लीक नहीं होगा, चोरी नहीं होगा। तो दोस्तों ये थी एक Information, आप किस तरह से एप्लीकेशन को डिलीट करते वक्त अपने पर्सनल Data को सेव करके रख सकते हैं। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों अपने परिवार वालों के साथ भी इसे शेयर कीजिए, उन्हें भी सेफ रखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए या आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर भी जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।